नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका vks physics academy में। जैसा कि आप जानते हैं कि हर वर्ष हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताते हैं एग्जाम से पहले, और उनमें से लगभग 80% से ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो आ जाते हैं एग्जाम में जो हम बताते हैं। आप हमारे चैनल के ऊपर पुराने वीडियोस देख सकते हैं जो क्वेश्चन हमने बताए थे, और उसके बाद मैंने एग्जाम पेपर भी अपलोड किए थे जिनके अंदर वो क्वेश्चन आए हुए थे। इसी प्रकार इस वर्ष भी 2023 में जो एग्जाम होने वाले हैं उनके लिए हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की आज से शुरुआत कर रहे हैं। ये हमारा फर्स्ट वीडियो है और वीडियो को शेयर जरूर कर देना ताकि अधिक से अधिक विद्यार्थी इसका लाभ ले सकें। चैनल को subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक कमेंट जरूर कर देना। अभी हमारे पास कमेंट आने शुरू हो गए हैं कि 2023 एग्जाम होंगे, उनके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए जाएं। तो आज हम जो बीएससी फाइनल के अंदर, bsc3rdyear के अंदर quantum mechanics और स्पेक्ट्रोस्कोपी का जो पेपर लगता है, हो सकता है किसी यूनिवर्सिटी के अंदर ये बीएससी सेकेंड ईयर के अंदर लगता हो, तो वो आप अपने क्लास के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। यहाँ पे आपका जो सब्जेक्ट है वो physics का quantum mechanics और स्पेक्ट्रोस्कोपी का जो पेपर है उसकी हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर मैं आपको लगभग 5-6 प्रश्न बताऊंगा और उन 5-6 प्रश्नों को अच्छे तरीके से तैयार कर लेना, जिससे कि एग्जाम में आपको किसी भी प्रकार की समस्या ना हो, उनमें से आपको क्वेश्चन मिलने की पूरी पूरी संभावना रहेगी। तो वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर BSc final year physics quantum and spectroscopy most important प्रश्न बता रहे हैं हम। यूनिट नंबर 1 है डेवलपमेंट ऑफ quantum mechanics. इसमें आपको थोड़ा सा मैं ये पहले बताने का प्रयास करूं कि इसमें कौन-कौन से टॉपिक आएंगे, जिससे कि आप वीडियो को एक बार स्टॉप करके अपना सिलेबस मिला सकते हैं। हो सकता है किसी की यूनिट सेकंड भी हो या किसी के फर्स्ट ईयर में के अंदर भी लगता हो, वो अलग-अलग यूनिवर्सिटी का अलग-अलग सिस्टम होता है। तो यहाँ पर इसके अंदर टॉपिक्स आएंगे जैसे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आ गया, हाइजेनबर्ग का जो अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है, अनिश्चितता सिद्धांत वो आ गया, Compton effect आ गया, ड्यूल नेचर ऑफ वेव्स आ गई, इसके अलावा डी ब्रोगली आ गया, डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट आ गया। ये सब चीज़ें जो हैं ये सब टॉपिक इसके अंदर आते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपका टॉपिक जो है वो आपको तैयार करना है, वो आपका टॉपिक रहेगा प्रकाश विद्युत प्रभाव, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। ये टॉपिक है, इसमें से प्रश्न जो है आपको ज़रूर मिलेंगे। यहाँ पर जो आपको मैं टॉपिक्स बता रहा हूँ इनको आप पूरा तैयार कर लेना। इनमें आपके पेपर में जो डेफिनेशन पूछी जाती हैं थोड़े नंबर के अंदर, यानी कि लगभग 50 शब्द के अंदर आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं, लगभग 1.5 नंबर के अंदर, सेक्शन ए जिसे बोला जाता है। और आपके पास 3 मार्क्स के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाते हैं, तो उसके अंदर भी बेनिफिट हो जाएगा आपको। और आपका एक 5 मार्क्स के अंदर सेक्शन सी से प्रश्न आते हैं, उसका भी बेनिफिट आपको मिलेगा। इन टॉपिक्स को अच्छे से तैयार कर लेना, आपके तीनों सेक्शन है वो कवर हो जाएंगे।
तो आपका एक टॉपिक है, ये है प्रकाश विद्युत प्रभाव, photo electric effect. Photo electric effect, इस टॉपिक को आपको अच्छे से तैयार करना है। इसके अंदर भी प्रकाश विद्युत प्रभाव, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है, इसके अंदर कार्यफलन भी आ जाएगा, दहलीय आवर्ती, इस टॉपिक के अंदर ही सारी बातें आ जाएंगी, वहीं से छोटे क्वेश्चन भी बनेंगे। और हम बाद में एक जो शॉर्ट क्वेश्चन है उनकी सीरीज भी लेके आएंगे, जिसमें आपको उसके साथ साथ आंसर भी देने का प्रयास करेंगे। तो प्लांक का नियम आपका सेकंड टॉपिक है, प्लांक ला। प्लांक ला जो है उसको आप कंप्लीटली पढ़ें। प्लांक के अंदर उनकी जो मीन एनर्जी है, माध्य ऊर्जा का फॉर्मूला है, प्लांक का रेडिएशन विकिरण नियम क्या है, प्लांक दोलकों की माध्य ऊर्जा, ये ये सब चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। इसके बाद थर्ड पॉइंट आता है हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत और उसकी एप्लीकेशन। ये very very most important question है। यहाँ से आपको न्यूमेरिकल्स भी मिल जाएंगे, यहाँ से आपको पाँच नंबर का बड़ा क्वेश्चन भी मिल जाएगा, यहाँ से आपको डेफिनेशन वाले क्वेश्चन भी मिल जाएंगे। यानी इसकी डेफिनेशन खुद की, हाइजेनबर्ग का जो अनिश्चितता सिद्धांत है वो क्या होता है। जैसे आपको थोड़ा सा मैं रिवाइज करने का प्रयास करूं तो ये del X del P X greater than equals H cross या एच कैट बाई टू के इक्वल होता है। यानी कि जो पोजीशन और मोमेंटम में अनसर्टेनिटी है उनका मल्टीप्लाई जो है वो एच क्रॉस बाई टू से कम नहीं हो सकता है, इससे ग्रेटर देन या इसके इक्वल रहेगा। ये इसकी लैंग्वेज हो जाएगी और ये इसका मैथमेटिकल फॉर्म है। कई जगह हम सिर्फ एच का भी यूज़ कर लेते हैं तो वो न्यूमेरिकल्स के अंदर हम सुविधा की दृष्टि से करते हैं। तो यहाँ पर हाइजेनबर्ग का सिद्धांत और उसके एप्लीकेशन, यानी कि इनकी हेल्प से हम कैसे फाइंड करेंगे कि इलेक्ट्रॉन नाभिक में पाया जाता है नहीं पाया जाता है, ग्राउंड स्टेट की हाइड्रोजन एटम में एनर्जी कितनी होती है। इसके अलावा जो इलेक्ट्रॉन है उनकी रेखा छिद्र एक आपका स्पेक्ट्रम में विस्तार भी आता है, स्पेक्ट्रल लाइंस है उनका विस्तार किस प्रकार से होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो इसको आप अच्छे से तैयार कर लेना। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करें तो Compton effect, ये मैंने आपको चार पांच ही पॉइंट बताए हैं, इसके अंदर ये टॉपिक इतने ही हैं, इनको अच्छे से तैयार कर लीजिए, आपकी ये जो पूरी यूनिट है वो तैयार हो जाएगी, सभी क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। Compton effect, Compton effect के अंदर एक डेफिनेशन आती है, कॉम्पटन डिस्प्लेसमेंट क्या है, कॉम्पटन विस्थापन क्या है, और इसके अलावा इसमें इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा है उसका भी फॉर्मूला आता है, कॉम्पटन प्रभाव कहते किसे हैं, Compton effect किसे कहते हैं। ये यहाँ पे स्मॉल क्वेश्चन भी बन जाएंगे, थ्री नंबर के क्वेश्चन भी बन जाएंगे और कंप्लीटली एक बड़ा क्वेश्चन भी यहाँ से बन जाएगा। तो ये आपकी जो यूनिट है डेवलपमेंट ऑफ quantum mechanics, इसके अंदर ये कंप्लीटली आप देख सकते हैं यहाँ पे पांच टॉपिक हमारे पास हो जाते हैं। आपका ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया, ये फोर्थ हो गया, इसमें जो एप्लीकेशन है वो फाइव हो गया, यानी टोटल फाइव क्वेश्चंस आप यहाँ से देख सकते हैं, फाइव टॉपिक आप तैयार किए। ये यूनिट आपकी है वो कंप्लीटली तैयार हो जाएगी। ऐसे ही वीडियोस लगातार आपको मिलते रहेंगे, तो बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना और अधिक से अधिक विद्यार्थियों को शेयर जरूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी इसका लाभ ले सकें और एग्जाम में अच्छे अंक प्राप्त कर सकें। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।